दोस्तों, अगर आप भी बहुत ज़्यादा पेट रोगों से परेशान रहते हैं, मतलब I.b.s की दिक्कत बनी रहती है, आप बहुत सारी जांचें करवा चुके हैं, सारी जांचें नॉर्मल आती हैं, फिर भी बहुत ज़्यादा आंव की दिक्कत रहती है, बराबर आंव बनती रहती है, कब्ज रहता है, जैसे कुछ लोगों को कब्ज भी रहता है, कब्ज वाली I.b.s होती है, और कुछ लोगों को बार बार दस्त लगने वाली होती है कि उनको कुछ भी खाते हैं थोड़ी देर में पेट में मरोड़ हल्की सी होती है, दस्त जाना पड़ता है, एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनती है, अत्यधिक तेजाब बनती है और तेजाब का बनना कम नहीं होता। कुछ लोगों को खाना खाने के बाद तुरंत अफारा सा होता है, बहुत ज़्यादा गैस बन जाती है, पेट बिल्कुल टाइट हो जाता है, फूल कर बिल्कुल गुब्बारा जैसा फील होता है, ये बहुत ज़्यादा पेट टाइट हो जाता है। तो अगर इन सब समस्याओं से परेशान हो तो मैं इसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा बनाकर देता हूँ एक तैयार करके। इसमें कुछ स्वर्णयुक्त औषधियों का आप देख सकते हैं प्रयोग किया जाता है, बहुत सारी औषधियों को मिलाकर घोंट पीस कर ये पुड़िया बनाते हैं हम लोग और ये पुड़िया बनाकर दिया करते हैं एक महीने की। इसके साथ साथ एक दोस्तों चूर्ण दिया करते हैं, जिसको आपको खाना खाने के बाद एक एक चम्मच चूर्ण लेना होता है और ये पुड़िया आपको लेनी होती है शहद से। खाना खाने के आधे घंटे पहले सुबह शाम एक एक पुड़िया लेनी होती है एक चम्मच शहद में। बहुत ही अच्छा है, पहली खुराक से आपको आराम देगी। कितनी भी ज़्यादा गैस बनती हो, कितनी भी ज़्यादा एसिडिटी बनती हो, आपको खट्टी डकारें आती हो, या जलन सीने में बहुत तेज महसूस होती हो, I.b.s की दिक्कत हो, सबसे बेस्ट नुस्खा है दोस्तों। इसको मैं बनाकर देता हूं और बहुत दिनों से मैं दे भी रहा हूं। मेरा वीडियो एक पड़ा हुआ है, लोग बहुत सारे ऑर्डर कर चुके हैं, बहुत सारे लोग ठीक हो चुके हैं। जो लोग हार मान चुके थे कि हमारी ये समस्या, पेट की समस्या कभी जीवन में ठीक अब नहीं होगी, एम्स जैसे अस्पतालों में दिखा दिखा कर वो हार चुके थे, बड़े से बड़े डॉक्टरों को दिखा दिया था, सारी जांचें नॉर्मल आती थी, फिर भी समस्या ठीक नहीं होती थी। पेट में हल्का दर्द, किसी को बार बार टॉयलेट जाने की कि दिन में चार पांच बार जाते हैं, आंव बनती है, शरीर कमजोर होता जाता है, कमजोरी थकान महसूस होती रहती है हमेशा। क्योंकि क्या होता है कि जब आपका डाइजेशन वीक हो जाता है तो आपको पूरे रस जो पोषक तत्व जो है भोजन के पूरे मिल नहीं पाते, इसीलिए कमजोर हो जाता है। और जो ये दवा देते हैं दोस्तों, ये एसिडिटी को इतनी जल्दी समाप्त करती है। एसिडिटी की वजह से जो दिल घबराता है उसमें भी बहुत अच्छा काम किया करती है। कभी-कभी एसिडिटी जब बहुत ज़्यादा बनती है तो घबराहट सी महसूस होने लगती है, वहां पर बहुत बढ़िया काम करती है। दिल दिमाग को एक ताकत देगी और एसिडिटी गैस में बहुत अच्छा काम करती है, आंतरिक शोध का काम करती है। लीवर में कमी है, आंतों में कमी है, तिल्ली में कमी है तो उनको ये ठीक करती है। आंतों के जो अल्सर होते हैं, हल्के हल्के घाव से हो जाते हैं, जिनकी वजह से आंव का बनना होता है, एक इन्फेक्शन होता है, आंतों में हल्का सा लालिमा टाइप में चकत्ते बताते हैं डॉक्टर की, आंतों में चकत्ते हैं, जैसे आप इंडोस्कोपी करवाते हैं तो उसमें डॉक्टर बताते हैं कि हल्के सा आंतों पे आपके चकत्ते टाइप में है रेड कलर के, उसकी वजह से ऐसा हो रहा है तो वो सारी समस्याएं इससे ठीक हो जाती हैं। किसी भी जांच की जरूरत नहीं होती। अग्नि को ये बहुत ज्यादा प्रदीप्त कर देती है। अग्नि जैसे आपकी मंद है, मंदाग्नि की समस्या से समस्याएं ज्यादातर उत्पन्न हुआ करती हैं, उसको ये चूर्ण बहुत जल्दी फिट कर देता है। अग्नि को बहुत तेजी से तीव्र करेगा, भोजन अच्छे से पचेगा और सबसे बड़ी खासियत है कि एक बार बार में बंध कर पेट साफ होगा। कुछ लोग होते हैं उनको थोड़ा थोड़ा सा मल जाता रहता है, चिकनापन आता रहता है, थोड़ा थोड़ा सा कब्ज जैसा बना रहता है, या कुछ लोगों को होता है पतला दस्त जाता है, ठीक है, वो भी एक कब्ज का ही रूप है क्योंकि पूरी तरीके से पेट साफ नहीं हो रहा। तो ये चूर्ण लेंगे, दवा लेंगे तो एक बार में खुलकर पेट पूरी तरीके से बंद कर साफ होगा, मतलब बंद कर एकदम हल्का कर देगा पेट को, और नई गैस नई एसिडिटी नहीं बनेगी। आंतों की जो समस्याएं मैंने बताई उनमें बहुत ही अच्छा काम करती है। तो पेट के लगभग सभी समस्याओं में काम करता है, बहुत ही बेहतरीन चीज है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं। इसमें बहुत अच्छी अच्छी औषधियां मिलाता हूं। देखो कुछ तो मैं स्वर्ण युक्त मिलाता हूं, जैसे रस रसायन स्वर्ण युक्त है, आप देख सकते हैं। इसके साथ दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देखते विषम ज्वर अग्निमांद अरुच संग्रहणी अतिसार की उत्तम दवा है। तो बहुत अच्छी अच्छी औषधियों का मिलाकर एक हम घोट पीस कर तैयार करके इसको बनाकर दिया करते हैं। ये तीन हजार रुपए का मैं दिया करता हूं दोस्तों। काफी महंगा होता है नुस्खा। देखो जो दवाएं मिलाते हो भी महंगी है इसमें, क्योंकि जो औषधियां मिलाई जाती हैं स्वर्णयुक्त काफी महंगी आती हैं, इसलिए थोड़ा सा कॉस्टली है, लेकिन काम बहुत ही जबरदस्त करता है। अगर हार मान चुके हैं कि पेट की समस्या अब ठीक होने वाली नहीं है तो आप एक बार इसको ऑर्डर करें, इस्तेमाल करें, फिर मुझे बताएं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। आप एक, आपको एक चूर्ण में देता हूं इसके साथ। अब आप देख सकते हैं मैं अभी पैकिंग ही करने वाला था तो मैंने सोचा चलिए वीडियो बना देते हैं। और ये एक पुड़िया दिया करते हैं, तो इसको आपको सुबह शाम लेना है शहद से एक एक चम्मच, और ये चूर्ण आपको खाना खाने के बाद लेना होता है। जितनी भी ये समस्याएं मैंने बताई हैं, अजीर्ण अग्निमांद की समस्या है, अफारा बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी गैस बनती है, मल में चिकनापन आता है जिसको म्यूकस बोलते हैं, I.b.s की जो समस्या होती है, आंव आती है, बहुत ही अच्छा है, जबरदस्त नुस्खा है दोस्तों। जो हारे हुए मरीज हैं उनको समस्या से निजात मिल गया, जो सोच लिए थे कि अब हम नहीं ठीक होंगे। तो आप मेरा नंबर है, नंबर पे आप व्हाट्सअप करके वीडियो का स्क्रीनशॉट जरूर भेज दिया करें। नंबर पर मैं नंबर दे देता हूं तो उसमें आप स्क्रीनशॉट भेज दिया करें। पेमेंट आपको करना होता है, एड्रेस भेजना होता है। पेमेंट पहले होता है, कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा नहीं है दोस्तों। तो पेमेंट आपको करना होगा, एड्रेस देना होगा। दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप करें वीडियो का स्क्रीनशॉट और आप दवा ऑर्डर कर सकते हैं। जबरदस्त नुस्खा है दोस्तों।